So hi guys, I am Mohit और इस वीक मैंने देखी Hollywood animated film Inside Out 2 जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। Inside Out 2 2015 में आई Inside Out का डायरेक्ट सीक्वल है और जहां पे Inside Out खत्म होती है वहीं से Inside Out 2 Movie start होती है। तो आज की वीडियो में मैं Inside Out 1 और Inside Out 2 को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो अगर आपने Inside Out 1 देखी है तो मैं टाइम स्टैम्प दे दूंगा, आप डायरेक्ट स्किप कर सकते हो Inside Out 2 पे। तो इसी के साथ कहानी स्टार्ट करते हैं। Inside Out 1 एंड 2 की कहानी एक यंग गर्ल राइली और उसके इमोशंस के अराउंड रिवॉल्व करती है। राइली की लाइफ उसके एक्शंस कैसे उसके इमोशंस कंट्रोल करते हैं। राइली के माइंड में उसके इमोशन हैं जो राइली को एक कंसोल के थ्रू कंट्रोल करते हैं। तो यार ये मैं क्या बोल रहा हूँ ये आपको समझ आएगा जब मैं कहानी को मोर डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। राइली जब पैदा होती है तो सबसे पहले राइली के हेड के हेडक्वार्टर्स में जॉय आती है और उसके बाद सैडनेस आती है। ये दोनों इमोशंस हैं जो राइली फील करती है। इस मूवी में इमोशंस को एज अ ह्यूमन बीइंग दिखाया गया है और दिखाया गया है कि इमोशंस कैसे सोचते हैं और वो कैसे अपने ह्यूमन बीइंग को कंट्रोल करते हैं। जैसे जैसे राइली बड़ी होती है, राइली के हेड के हेडक्वार्टर्स में नए नए इमोशंस आते रहते हैं। थर्ड इमोशन आता है फियर, जो राइली को सेफ रखता है, उसे केयरफुल बनाता है ताकि उसे चोट वगैरह ना लगे। फोर्थ इमोशन आती है डिस्गस्ट, जो राइली को घिन वाला इमोशन देती है और वो उन चीज़ों से घिन करती है जो गंदी हैं, जो राइली को पसंद नहीं है। जैसे एक दिन राइली को उसके पापा डिनर में ब्रोकली खिला रहे थे, लेकिन डिस्गस्ट को ब्रोकली बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए राइली उस ब्रोकली को नहीं खाती। उसके पापा बोलते हैं कि अगर तुम डिनर नहीं करोगी तो तुम्हें डेजर्ट खाने को नहीं मिलेगा। ये सुनते ही राइली के हेड में उसका पांचवा इमोशन एंगर एक्टिव हो जाता है। अगर कुछ चीज़ें गलत होती हैं या राइली के अकॉर्डिंग नहीं होती तो एंगर को गुस्सा आ जाता है और राइली को भी फिर गुस्सा आ जाता है। राइली के लाइफ के हर एक्सपीरियंस और मोमेंट के बाद एक मेमोरी बनती है जो हेडक्वार्टर्स में एक बॉल के शेप में कलेक्ट होती रहती है और इस तरह बहुत सारी मेमोरी बॉल्स कलेक्ट होती रहती हैं। हर दिन हंड्रेड्स ऑफ मेमोरीज बनती हैं और सब मेमोरी बॉल्स के फॉर्म में स्टोर होती हैं। अगर कोई मेमोरी खुशी वाली या जॉय वाली है तो वो येलो कलर की बॉल में स्टोर होती है, सैड वाली मेमोरी ब्लू कलर की बॉल में स्टोर होती है, सिमिलरली डिस्गस्ट वाली ग्रीन में, एंगर वाली रेड मेमोरी बॉल में। इन रेगुलर मेमोरी बॉल्स के अलावा हेडक्वार्टर्स में एक और सेक्शन है कोर मेमोरीज के लिए। ये कोर मेमोरी बॉल्स बनती हैं राइली के मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइफ के मोमेंट से। जैसे राइली ने जब अपना पहला हॉकी में गोल किया था तो ये मेमोरी रेगुलर नहीं बल्कि कोर मेमोरी सेक्शन में गई। कोर मेमोरी से ही राइली की पर्सनैलिटी डिफाइन होती है और उसके डिफरेंट पर्सनैलिटी आइलैंड्स बनते हैं।
जैसे राइली ने जब अपना पहला हॉकी गोल किया तो उस कोर मेमोरी से हॉकी आइलैंड बना जो उसकी पर्सनैलिटी को दिखाएगा कि राइली हॉकी खेलती है। सिमिलरली और भी पर्सनैलिटी आइलैंड्स हैं, जैसे फैमिली आइलैंड जो फैमिली की मेमोरीज से बनता है, फ्रेंडशिप आइलैंड जो फ्रेंडशिप की मेमोरीज से बनता है। सिमिलरली गूफ बॉल आइलैंड है जो उसे मस्तीखोर बनाता है, और ऑनेस्टी आइलैंड है जो दिखाता है कि वो ऑनेस्ट है। ये आइलैंड्स राइली की पर्सनैलिटीज हैं और जो राइली को राइली बनाते हैं। हर दिन खत्म होने के बाद रात को जब राइली सो जाती है तब उसके हेड के हेडक्वार्टर्स में दिन की बनी हुई हंड्रेड्स ऑफ मेमोरीज को लॉन्ग टर्म मेमोरी सेक्शन में भेज दिया जाता है। राइली के हेड में पांच इमोशंस में से जॉय लीडर का काम करती है और वो सैडनेस को अननेसेसरी बर्डन समझती है राइली के ऊपर, क्योंकि सैडनेस हमेशा राइली को दुखी करती है, उसे रुलाती है। जॉय सैडनेस को हमेशा कंट्रोल करने की कोशिश करती है ताकि वो राइली को सैड ना कर पाए, उसे रुला ना पाए और राइली हमेशा खुश रहे। राइली अब 11 साल की हो गई है। उसके पापा की नई जॉब लगी जिस वजह से उसको अपना घर छोड़ के मिनेसोटा से नए शहर सैन फ्रांसिस्को में शिफ्ट होना पड़ा। राइली के पांचों इमोशंस डर जाते हैं कि नई जगह पता नहीं कैसी होगी। जॉय राइली को खुश रखने की कोशिश करती है और एक्सपेक्ट करती है कि नया घर अच्छा होगा, लेकिन नया घर अच्छा नहीं होता। वहाँ कुछ सामान भी नहीं है, पूरा घर खाली पड़ा है। जो पुराना सामान है पुराने घर का वो 3-4 दिन बाद आएगा। नया घर गंदा सा है, वहाँ चूहा मरा पड़ा है और राइली का रूम भी बिल्कुल खाली है और गंदा है। राइली अपनी मदर के साथ एक रेस्टोरेंट में लंच करने जाती है जहाँ उसे ब्रोकली वाला पिज़्ज़ा मिलता है जो उसे बिल्कुल पसंद नहीं आता। इस वजह से फियर, डिस्गस्ट, सैडनेस, एंगर वाले इमोशंस एक्टिव हो जाते हैं और राइली को कंट्रोल करने लगते हैं और बहुत सारी सैड, एंगर और डिस्गस्ट वाली मेमोरी बॉल्स बन जाती हैं। हेडक्वार्टर्स में जिस मेमोरी बॉल को सैडनेस टच कर लेती है वही मेमोरी सैड मेमोरी में कन्वर्ट हो जाती है। अब जब भी राइली उस मेमोरी को याद करेगी तो सैड हो जाएगी। इसलिए जॉय सैडनेस को मेमोरी बॉल्स को टच नहीं करने देती और सैडनेस को मेमोरी बॉल से दूर रखती है, स्पेशली कोर मेमोरी बॉल से, क्योंकि कोर मेमोरी ही है जिससे राइली की पर्सनैलिटी बनती है। और अगर सैडनेस उन कोर मेमोरी बॉल्स को टच कर लेगी तो कोर मेमोरी बॉल्स सैड हो जाएंगी और फाइनली जो राइली होगी उसकी ओवरऑल पर्सनैलिटी भी सैड हो जाएगी। अगले दिन राइली पहली बार नए स्कूल में जा रही है। वो काफ़ी एक्साइटेड है। जॉय उसे अच्छी फीलिंग्स दे रही है। राइली अपनी पहली क्लास में बैठी है। टीचर आके उससे उसका इंट्रोडक्शन पूछती है। हेडक्वार्टर से जॉय राइली को कंट्रोल कर रही है और राइली खुशी खुशी अपने बारे में बता रही है कि वो मिनेसोटा से है, वो आइस हॉकी खेलती है, मिनेसोटा में अपने फ्रेंड्स के साथ वो खेलती थी। राइली के हेड में एक मेमोरी चल रही है और उसी मेमोरी को वो टीचर को बता रही है। अचानक से उस मेमोरी बॉल को सैडनेस टच कर लेती है और इस वजह से राइली दुखी हो जाती है, रोने लगती है। वो बोलती है कि कैसे वो मिनेसोटा में बहुत खुश थी, लेकिन जब से वो सैन फ्रांसिस्को आई है सब बदल गया है। उसके फ्रेंड्स भी मिनेसोटा में ही रह गए हैं।
इस मोमेंट के बाद एक दुख वाली ब्लू कलर की कोर मेमोरी बॉल बन जाती है और वो memory ball core memory section में जाने लगती है। हेडक्वार्टर्स में जॉय उस कोर मेमोरी को रोक देती है और उसे डिस्पोज करने की कोशिश करती है। अगर कोई मेमोरी बॉल को डिस्पोज करना होता है तो वहाँ पे हेडक्वार्टर्स में एक पाइप था, उस पाइप में अगर आप उस बॉल को डाल दोगे तो वो बॉल हेडक्वार्टर से बाहर चली जाएगी, एक ऐसी जगह जहाँ पे जो मेमोरीज हैं वो भुला दी जाती हैं। तो जॉय ट्राई करती है कि उस कोर मेमोरी को हम उस पाइप से बाहर फेंक देंगे और इस वजह से जो राइली है उसको ये मेमोरी याद नहीं रहेगी बाद में और राइली की पर्सनैलिटी जो है वो सैड नहीं होगी। जॉय इस रोने वाली सैड मेमोरी को ट्यूब में डालने जाती है और सैडनेस उसे रोकती है। दोनों में स्ट्रगल होता है और गलती से जॉय और सैडनेस ही उस ट्यूब में चले जाते हैं और दोनों हेडक्वार्टर से बाहर गिरते हैं जाके। कोर मेमोरी से छेड़छाड़ की वजह से राइली की पर्सनैलिटी आइलैंड्स भी अब बंद हो चुके हैं। अब हेडक्वार्टर्स में सिर्फ एंगर, डिस्गस्ट और फियर बचते हैं। जॉय और सैडनेस अब हेडक्वार्टर्स में नहीं है, इसका मतलब अब राइली सिर्फ फियर, एंगर और डिस्गस्ट वाले इमोशंस ही एक्सपीरियंस कर पाएगी। स्कूल के बाद राइली घर पहुंचती है। उसके पेरेंट्स स्कूल के बारे में पूछते हैं तो राइली गुस्सा हो जाती है और झगड़ा कर लेती है। इस झगड़े के बाद राइली के माइंड का गूफ बॉल आइलैंड टूट जाता है, जो राइली को एक मस्तीखोर बनाता था, बट अब राइली दुखी है और इस वजह से गूफ बॉल आइलैंड भी टूट गया है। हेडक्वार्टर्स में फियर, एंगर और डिस्गस्ट बहुत परेशान है कि राइली को कैसे संभालें और वो सब जॉय के वापस आने का इंतज़ार कर रहे हैं, विश कर रहे हैं। हेडक्वार्टर से डिस्पोज होकर जॉय और sadness long term memory section में गिरते हैं, जहां लाखों मेमोरीज बॉल हैं। वो एरिया बहुत बड़ा है, दोनों भटक जाते हैं और वापस हेडक्वार्टर का रास्ता ढूंढने लगते हैं। दोनों लॉन्ग टर्म मेमोरी लेंस में भटक रहे हैं कि कुछ लोग उन्हें दिखते हैं जो मेमोरी बॉल्स को कलेक्ट कर रहे हैं और डंप में फेंक रहे हैं। ये ऐसी मेमोरी बॉल्स हैं जो भुलाई जा चुकी हैं और बहुत पुरानी हो चुकी हैं और अब इनकी राइली को कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए इन्हें डंप में फेंका जा रहा है। वो लोग जॉय और सैडनेस को बताते हैं कि एक बार कोई चीज़ डंप में गिर गई तो वापस नहीं आ सकती। डंप माइंड का वो हिस्सा है जहां सब अंधेरा है और डंप में गिरी हुई चीज़ें राइली दोबारा याद नहीं कर पाएगी। राइली अपनी मिनेसोटा वाली फ्रेंड से बात कर रही है, लेकिन वो उससे भी झगड़ा कर लेती है और इस वजह से फ्रेंडशिप आइलैंड टूट जाता है। जॉय और सैडनेस ये देखकर बहुत परेशान हो जाते हैं क्योंकि राइली के पर्सनैलिटी के आइलैंड्स जो हैं वो धीरे धीरे टूट रहे हैं। जॉय और sadness long term memory lanes में भटक रहे हैं कि उन्हें राइली का इमेजिनरी फ्रेंड बिंग बोंग दिखता है। वो हाथी जैसा दिखता है और राइली और बिंग बोंग बचपन में बहुत अच्छे दोस्त थे। राइली अपनी इमेजिनरी दुनिया में बिंग बोंग के साथ खूब खेलती थी।
बिंग बोंग जॉय को देख के कहता है कि तुम्हें तो हेडक्वार्टर्स में होना चाहिए क्योंकि तुम्हारे बिना राइली कभी खुश नहीं हो पाएगी। बिंग बोंग दोनों को इमेजिनरी लैंड में ले जाता है जहां एक ट्रेन का स्टेशन है। वहां से एक ट्रेन जाती है जो सीधे हेडक्वार्टर्स तक जाती है। ये ट्रेन ट्रेन ऑफ थॉट्स है। ये ट्रेन कई स्टेशंस में रुकती है जिसमें से एक स्टेशन है इमेजिनेशन लैंड में। Bing Bong, Joy, Sadness imagination land पहुंचते हैं जहां राइली के इमेजिनेशन की बहुत सारी चीज़ें जैसे फ्रेंच फ्राइज का फॉरेस्ट, ट्रॉफी टाउन जहां सब खेलते हैं, सब जीतते हैं, सबको अवार्ड मिलता है, बादलों का शहर, लावा वाली नदी और राइली का इमेजिनरी बॉयफ्रेंड भी वहां है जो बोल रहा है कि वो राइली के लिए कुछ भी कर सकता है, उसके लिए मर भी सकता है। उधर राइली नए शहर में हॉकी खेलने आती है लेकिन वो बिल्कुल अच्छा नहीं खेल पाती और गुस्से में आके वहां से चली जाती है, जिस वजह से उसके माइंड में उसका पर्सनैलिटी का हॉकी आइलैंड भी टूट जाता है। हेडक्वार्टर्स में एंगर, डिस्गस्ट और फियर को कन्विंस कर लेता है कि राइली को अकेले इस शहर से भाग जाना चाहिए और वापस मिनेसोटा जाना चाहिए जहां उसके फ्रेंड्स हैं और वो वहां पर ही खुश रह पाएगी। इमेजिनेशन लैंड को पार करके बिंग बोंग, जॉय और सैडनेस फाइनली ट्रेन में बैठ जाते हैं और ट्रेन हेडक्वार्टर्स की तरफ निकल पड़ती है। उधर घर पे राइली भागने की तैयारी कर रही है। वो अपनी मम्मी के पर्स से एटीएम कार्ड उनका चुरा लेती है ताकि वो उन पैसों का यूज करके भाग सके। ये सब एंगर राइली से करवा रहा है ताकि मिनेसोटा जाके वो वापस हैप्पी हो जाए, लेकिन उस समय राइली का ऑनेस्टी आइलैंड भी टूट जाता है क्योंकि उसने चोरी की है। जब ऑनेस्टी आइलैंड टूट रहा है तो ट्रेन भी वहीं से गुजर रही थी, जिस वजह से बिंग बोंग, जॉय और सैडनेस का एक्सीडेंट हो जाता है। वो ट्रेन टूट जाती है और गिर जाती है। ट्रेन का एक्सीडेंट होने की वजह से जॉय और बिंग बोंग डंप में गिरते हैं जाके, जबकि सैडनेस ऊपर कहीं लॉन्ग टर्म मेमोरी लेंस में खो जाती है। ये डंप वही जगह है जहां पर अगर कोई भी चीज़ चली जाती है तो राइली उसे भुला देती है। वो माइंड का एक ऐसा सेक्शन है जहां पे सारी भूली हुई यादें या फिर ऐसी चीज़ें जो ज़रूरत की नहीं हैं वो सारी वहां पे डंप की जाती हैं और उसी डंप में अब जॉय और उसका इमेजिनरी फ्रेंड जो होता है राइली का, बिंग बोंग, वो दोनों पहुंच जाते हैं। जॉय डंप में है, वो बहुत दुखी है और रोने लगती है। वो डंप में पड़ी हुई है और मेमोरी बॉल्स को देख रही है जिसमें राइली की बचपन की कई सारी यादें हैं। एक मेमोरी बॉल में जॉय देखती है कि एक हॉकी मैच हार जाने की वजह से राइली बहुत दुखी है। दुख होने की वजह से बॉल का कलर जो है वो ब्लू है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद राइली के पेरेंट्स और उसके दोस्त उसके पास आ जाते हैं और राइली को चीयर करने लगते हैं। राइली बहुत खुश हो जाती है और उस ब्लू बॉल का कलर अब येलो हो जाता है। ये देखकर जॉय को सैडनेस की वैल्यू पता चलती है। वो देखती है कि जब राइली सैड थी तभी उसके दोस्त उसके पास आए, उसे चीयर करने लगे, उसे हैप्पी कर दिया। जॉय को रियलाइज़ हुआ कि सैडनेस राइली की लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जब सैडनेस की वजह से राइली रोती थी तो उसका दुख कम होता था और उसे हल्का महसूस होता था। डंप में जॉय अब बिंगवोंग के पास जाती है और उससे हेल्प मांगती है इस डंप से बाहर निकलने में। उन दोनों को डंप में एक जादुई गाड़ी मिलती है जिसकी मदद से जॉय डंप से बाहर आ जाती है, लेकिन बिंग बोंग वहीं रह जाता है क्योंकि उसका वजन थोड़ा ज़्यादा था और वो गाड़ी सिर्फ एक ही लोग को पार करा सकती थी। डंप से निकलकर जॉय सैडनेस को ढूंढती है। सैडनेस बहुत दुखी है और रो रही है। जॉय हेडक्वार्टर्स पहुंचने का एक प्लान बनाती है। वो इमेजिनेशन लैंड जाके राइली के इमेजिनेशन बॉयफ्रेंड को मल्टीप्लाई करती है एक मशीन से, जिससे एक ही बंदा बहुत सारे लोगों में मल्टीप्लाई हो जाता है। जॉय उन बॉयफ्रेंड्स को एक के ऊपर एक खड़ा करती है और एक टावर बनाती है और खुद सबसे ऊपर पहुंचती है और स्विंग करके सैडनेस को साथ लेके हेडक्वार्टर्स के बाहर तक पहुंच जाती है और फाइनली डिस्गस्ट, एंगर और फियर उन दोनों को अंदर कर लेते हैं। तब तक राइली घर से भाग चुकी है। वो मिनेसोटा जाने वाली बस में बैठ गई है। उसकी मम्मी उसे कॉल कर रही है लेकिन उसने कॉल को कट कर दिया। इस वजह से राइली के माइंड में फैमिली आइलैंड भी टूटना शुरू हो गया है। लेकिन अब जॉय और सैडनेस वापस हेडक्वार्टर्स में आ चुके हैं। सारे इमोशन जॉय से कहते हैं कि अब जल्दी जाओ और राइली को कंट्रोल करो, उसे खुश करो। लेकिन जॉय खुद नहीं जाती, सैडनेस को भेजती है। जॉय कहती है कि राइली को सैडनेस की अभी ज़्यादा ज़रूरत है। सैडनेस कंट्रोल पे जाती है। सैडनेस सबसे पहले उसे भागने वाला आइडिया जो आया था राइली को, उस आइडिया को हटाती है। ये आइडिया हटते ही राइली बस रुकवा देती है और वापस घर आ जाती है। राइली अपने पेरेंट्स के सामने आती है और रोते हुए सब बताती है कि कैसे वो अपने पुराने घर, अपने पुराने फ्रेंड्स को मिस कर रही है। उसके पेरेंट्स उसको हग कर लेते हैं और फाइनली सैडनेस जॉय को कंट्रोल पर बुलाती है। राइली को रोने के बाद बहुत अच्छा फील होता है, बहुत हल्का फील होता है और फाइनली अब वो हैप्पी महसूस करती है। ये मेमोरी उसके माइंड में बनती है और इस मेमोरी बॉल का कलर ब्लू और येलो दोनों होता है क्योंकि ये एक हैप्पी सैड वाली मेमोरी है और ये एक कोर मेमोरी बनती है। और कई सारे दिन बीत जाते हैं, राइली की जो हालत होती है वो इम्प्रूव हो जाती है और राइली को अब बहुत सारी कोर मेमोरीज बनती हैं जो मिक्स्ड कलर की होती हैं, जिसमें जॉय भी है, एंगर भी है, सैडनेस भी है, फियर भी है। राइली के पुराने पर्सनैलिटी आइलैंड्स भी वापस बन जाते हैं और साथ ही नए दूसरे आइलैंड्स भी बनते हैं जैसे fashion island, romance island, etcetera etcetera. Riley अपने नए घर में एडजस्ट हो जाती है, नए फ्रेंड्स बनाती है और वापस हॉकी खेलने लगती है। राइली के माइंड के हेडक्वार्टर में अब कंसोल भी बड़ा हो गया है, जिस वजह से सारे इमोशंस एक साथ काम कर सकते हैं और राइली को उसका बेस्ट करने के लिए इंस्पायर कर सकते हैं। और यहाँ पे Inside Out मूवी ख़त्म होती है और ये मूवी हमें यार सिखाती है कि कैसे सारे इमोशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप कभी हमेशा खुश नहीं रह सकते, आप कभी हमेशा दुखी नहीं रह सकते, आपको हमेशा कभी गुस्सा नहीं आ सकता। सारे इमोशंस एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करते हैं आपकी पर्सनैलिटी को बिल्ड करने में। और इस मूवी में हर इमोशन को और इमोशन से जुड़ी हुई हर चीज़ों को, मेमोरीज को एक फिजिकल फॉर्म की तरह दिखाया गया है। तो यार वो देख के बहुत अच्छा लगता है और ये मूवी काफ़ी अच्छी है और एक काफ़ी डेप्थ में हमें मीनिंग प्रोवाइड करती है इमोशंस के बारे में, लाइफ के बारे में, मेमोरीज के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में। तो इसी के साथ Inside Out 1 की कहानी तो ख़त्म हो चुकी है और अब हम सुनते हैं Inside Out 2 की कहानी जो कि यहीं से स्टार्ट होती है। सैन फ्रांसिस्को में रहते हुए राइली को 2 साल हो गए हैं, अब वो 13 साल की है। स्कूल में वो हमेशा फर्स्ट आती है, दिल की बहुत अच्छी है, लोगों की हेल्प करती है, वो बहुत अच्छा हॉकी खेलती है और वो अब हाई स्कूल में जाने वाली है। राइली के पर्सनैलिटी आइलैंड्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग हैं। राइली की जो कोर मेमोरीज बनती हैं उससे अब एक नया सेक्शन बनता है जो है सेल्फ इमेज, जो राइली की पर्सनैलिटी को दिखाती है। राइली का अभी का जो सेल्फ इमेज है वो ये है कि राइली एक बहुत ही अच्छी इंसान है, वो बहुत ही अच्छी दोस्त है। राइली एक हॉकी मैच खेल रही है और बहुत अच्छा गोल करके अपनी टीम को जिता देती है। ये मैच उसकी हाई स्कूल कोच देखती है और वो राइली और उसके 2 फ्रेंड्स को हॉकी खेलने के लिए अपनी कोचिंग कैंप में इनवाइट करती है। अगर राइली और उसके फ्रेंड्स ने कोच को इम्प्रेस कर लिया तो फिर इन्हें हाई स्कूल टीम में जगह मिल जाएगी, जो कि राइली का सपना होता है। कैंप से एक रात पहले राइली सो रही है और उसके माइंड के हेडक्वार्टर्स में joy, sadness, fear, anger, disgust भी सो रहे हैं, लेकिन अचानक से प्यूबर्टी का अलार्म बजने लगता है और बहुत सारे वर्कर्स हेडक्वार्टर में घुस आते हैं उसका रिनोवेशन करने, क्योंकि राइली अब 13 साल की हो चुकी है, अब उसको प्यूबर्टी भी हिट करने वाली है। इस वजह से उसका हेडक्वार्टर है उसका रिनोवेशन होगा और बहुत सारे वर्कर्स घुसते हैं उसका रिनोवेशन करने के लिए। और साथ ही जो कंसोल है, जो इमोशनल कंसोल है जिससे इमोशंस राइली को कंट्रोल करते हैं, वो भी अब और बड़ा हो जाएगा। वर्कर्स उस इमोशनल कंसोल को अपग्रेड कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अपग्रेड करेंगे, इसको बड़ा करेंगे ताकि दूसरे इमोशंस को भी जगह मिल सके। हेडक्वार्टर्स में अब दूसरे और इमोशंस आने वाले हैं क्योंकि अब राइली टीनेजर बन चुकी है और उसकी प्यूबर्टी आ गई है। प्यूबर्टी आने से राइली का हर इमोशन बढ़ गया है, उसे गुस्सा भी ज़्यादा आने लगा है। राइली की स्कूल में 2 फ्रेंड्स हैं जिनके साथ वो हॉकी खेलती है और उन्हीं के साथ वो कैंप भी जा रही है। लेकिन दोनों फ्रेंड्स राइली को बताती हैं कि वो अगले साल स्कूल छोड़कर जा रही हैं दूसरे स्कूल।
राइली को मन ही मन काफ़ी बुरा लगता है क्योंकि वो अकेली हो जाएगी। राइली के माइंड का हेडक्वार्टर अब अपग्रेड हो चुका है, कंसोल भी बड़ा हो गया है और चार नए इमोशंस हेडक्वार्टर्स में आ गए हैं। पहला है एनवी, जलन। ये ऐसा इमोशन है जो राइली को जलन वाली फीलिंग देता है। दूसरा इमोशन है एम्बेरसमेंट। ये इमोशन शर्मीला है और राइली को शर्म वाला इमोशन देता है। तीसरा इमोशन है एनवी। ये एक बोरियत वाला इमोशन है जो राइली को बोरियत फील कराता है। और चौथा इमोशन है एंग्जाइटी। ये बेचैनी है और ये राइली में बेचैनी लाती है, स्ट्रेस लाती है। कैंप में पहुंचते ही Riley popular hockey player high school की कैप्टन वेल से टकरा जाती है। उससे मिलकर राइली बहुत एक्साइटेड हो जाती है। वेल के हेयर्स देख के राइली को थोड़ी जलन होती है क्योंकि एनवी कंसोल पर राइली को कंट्रोल कर रही थी उस टाइम। वेल राइली को अपनी टीम से मिलवाने को कहती है और उसे साथ चलने को कहती है। राइली अपने दोनों फ्रेंड्स के बारे में सोचती है, लेकिन एंग्जाइटी हेडक्वार्टर्स में टेक ओवर कर लेती है। वो कहती है कि वेल हमारा फ्यूचर है, हमें इसे इम्प्रेस करना चाहिए, हमें इससे फ्रेंडशिप करनी चाहिए। हमारे जो पुराने दोस्त हैं वो तो स्कूल छोड़कर चले जाएंगे, इसलिए हमें उन्हें इग्नोर करना चाहिए और वेल पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि यही हमारे फ्यूचर के लिए अच्छा रहेगा। जॉय एंग्जाइटी से कहती है कि तुमने हमारे बेस्ट फ्रेंड्स को पीछे क्यों छोड़ दिया, तो एंग्जाइटी बोलती है कि फ्यूचर की प्लानिंग मैं करती हूँ, राइली के लिए जो सही होगा मैं वही करूँगी। वेल राइली को टीम से मिलवाती है। अगले दिन हॉकी का मैच होता है और राइली काफ़ी गलतियां करती है जिस वजह से पूरी टीम को कोच सुना देती है। राइली की खराब इमेज बनने लगती है तो हेडक्वार्टर में एंग्जाइटी बहुत परेशान हो रही है। वो राइली को कंट्रोल करती है। एंग्जाइटी राइली को वेल के पास भेजती है और राइली से मक्खन लगाने वाली बातें करवाती है ताकि वेल इम्प्रेस हो सके। एंग्जाइटी का काम करने का तरीका जॉय और दूसरे इमोशंस को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। जॉय चाहती है कि राइली अपने पुराने दोस्तों की टीम में खेले, जबकि एंग्जाइटी उसे वेल की टीम से खिलाना चाहती है। इस बात को लेकर जॉय और एंग्जाइटी में झगड़ा हो जाता है। एंग्जाइटी राइली के माइंड में पुरानी पर्सनैलिटी हटाना चाहती है और उसे नई पर्सनैलिटी देना चाहती है, उसे थोड़ा मतलबी बनाना चाहती है ताकि उसका फ्यूचर अच्छा हो और उसका भला हो। जॉय एंग्जाइटी को रोकती है तो एंग्जाइटी, एम्बेरसमेंट और एनवी मिलके जॉय, सैडनेस, एंगर, फियर और डिस्गस्ट जो पुराने इमोशंस थे उनको पकड़ लेती है, एक बॉक्स में कैद कर लेती है और माइंड की एक जेल में डलवा देती है। अब राइली को हेडक्वार्टर से एंग्जाइटी कंट्रोल कर रही है और उसकी एक नई मतलबी पर्सनैलिटी बना रही है। एंग्जाइटी राइली की पुरानी पर्सनैलिटी को तोड़कर डंप में फेंक देती है। ये पुरानी पर्सनैलिटी राइली को एक अच्छा इंसान और एक अच्छा दोस्त बनाती थी।
राइली अब मतलबी हो रही है। वो वेल को हमेशा मक्खन लगाती रहती है, उसे इम्प्रेस करने का ट्राई करती रहती है किसी भी तरह, चाहे झूठ बोलना पड़े या ज़बरदस्ती का कूल बनना पड़े। राइली अपने बालों में भी वेल की तरह कलर करवा लेती है ताकि वो कूल दिखे। राइली अब बहुत झूठ बोलने लगी है। वो वेल और कोच को इम्प्रेस करने के लिए बहुत परेशान और बेचैन रहती है, क्योंकि उसके माइंड के हेडक्वार्टर में एंग्जाइटी इंचार्ज पे है और उससे ये सब करवा रही है। कैंप का आखिरी दिन है और कोच ने एक डायरी में राइली का फीडबैक लिखा है जो उसे कोच कल बताएगी। वो डायरी कोच के ऑफिस में रखी हुई है। रात को राइली बहुत बेचैन हो रही है। वो बहुत परेशान है कि कोच ने पता नहीं डायरी में क्या लिखा होगा। राइली रात को ही कोच के ऑफिस में चोरी करने पहुंचती है। वो देखना चाहती है कि कोच ने डायरी में क्या फीडबैक लिखा है। राइली डायरी को देखती है और उसे पता चल जाता है कि कोच ने नेगेटिव फीडबैक दिया है और वो टीम में सेलेक्ट नहीं हो रही। उधर जॉय, सैडनेस, फियर, एंगर और डिस्गस्ट जेल से किसी तरह बाहर निकल आते हैं। वो सब सैडनेस को चुपके से वापस हेडक्वार्टर्स भेज देते हैं, जहां वो छुप के रहने लगती है। और जॉय, एंगर, फियर और डिस्गस्ट राइली की पुरानी पर्सनैलिटी को खोजने निकल जाते हैं जो एंग्जाइटी ने डंप में फेंक दी है। ये चारों राइली की पुरानी पर्सनैलिटी तक पहुंचते हैं, उसे ढूंढते हैं और उन्हें वो पर्सनैलिटी मिल भी जाती है, लेकिन वो अब पर्सनैलिटी बहुत ही डिम हो चुकी है और धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। ये देखकर जॉय बहुत दुखी हो जाती है। जॉय कहती है कि शायद जब लोग बड़े होते हैं तो खुशियों को भूलकर ओवर थिंकिंग और एंग्जाइटी को अपना लेते हैं। हेडक्वार्टर्स में एंग्जाइटी बहुत परेशान है और नए नए प्लान्स बना रही है कि कैसे वो राइली को टीम से बाहर निकलने से बचा सके। कैंप के लास्ट दिन एक फाइनल मैच होगा जिसमें राइली भी खेलेगी। एंग्जाइटी सोचती है कि अगर राइली तीन गोल्स कर दे तो कोच का शायद मन बदल जाएगा और राइली को हाई स्कूल टीम में जगह मिल जाएगी। अगले दिन मैच स्टार्ट होता है। राइली दो गोल्स कर लेती है और बहुत स्ट्रेस के साथ थर्ड गोल करने का ट्राई कर रही है। वो दूसरे खिलाड़ियों को टक्कर मार के गिरा देती है। राइली की हार्ट बीट बहुत फास्ट है, उसे ब्रेक डाउन हो रहा है। मैच खेलते हुए वो अपनी टीम वालों की ही नहीं सुन रही, वो उन्हें भी पास नहीं दे रही है ताकि वो तीसरा गोल खुद कर सके। ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि एंग्जाइटी हेडक्वार्टर्स में उसे कंट्रोल कर रही है। एंग्जाइटी बहुत डर चुकी है, वो बहुत जल्दी जल्दी कंसोल को चला रही है, राइली पर बहुत प्रेशर डाल रही है और खुद भी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। दूसरे इमोशंस उसे रोकने का ट्राई करते हैं लेकिन नहीं कर पाते। एनवी, एम्बेरसमेंट राइली की नई पर्सनैलिटी को तोड़ने की कोशिश करते हैं जो कि एंग्जाइटी ने बनाई थी, मतलबी वाली पर्सनैलिटी। वो ऐसा इसलिए करते हैं ताकि राइली बच सके। उसी टाइम पुराने इमोशंस जॉय, फियर, डिस्गस्ट वापस हेडक्वार्टर्स में आ जाते हैं।
सब मिलके राइली की मतलबी वाली पर्सनैलिटी को तोड़ देते हैं और जॉय पुरानी पर्सनैलिटी को वापस लगा देती है। जॉय एंजाइटी को भी कंसोल से दूर ले आती है और उसे शांत करती है। सारे इमोशंस मिलके उस नई पर्सनैलिटी को हक करते हैं और फाइनली राइली शांत हो पाती है। हेडक्वार्टर्स में एंजाइटी को अपनी गलती का एहसास होता है और उसे पता चलता है कि हम सब इमोशंस को मिलके टीम की तरह काम करना चाहिए और राइली की भलाई के लिए काम करना चाहिए। राइली की लाइफ अब वापस नॉर्मल होने लगती है, पीसफुल होने लगती है। राइली अपने पुराने दोस्तों से माफ़ी मांगती है और वेल और उसकी नई टीम भी अब राइली के अच्छे दोस्त बन चुके हैं। राइली फाइनली अब पीसफुल लाइफ जी रही है। हेडक्वार्टर्स में जॉय वापस कंट्रोल पे आ चुकी है। सारे इमोशंस मिलके उसके लिए काम कर रहे हैं और उसकी पर्सनैलिटी को अच्छा बना रहे हैं। हाई स्कूल टीम की कोच सेलेक्ट हुए प्लेयर्स की फाइनल लिस्ट भेजने वाली है। राइली लिस्ट देखने के लिए बहुत एक्साइटेड है। उसे उम्मीद है कि इस साल उसका हो जाएगा और नहीं हुआ तो वो अगले साल ट्राई करेगी। फाइनली राइली के फ़ोन में नोटिफिकेशन आता है। राइली अपना फ़ोन चेक करती है सेलेक्टेड प्लेयर्स की लिस्ट देखने के लिए और फिर प्राउड स्माइल के साथ खुद को एक शीशे में देखती है और इसी के साथ Inside Out 2 Movie ख़त्म होती है। तो यार ये स्टोरी थी Inside Out 1 और Inside Out 2 Movie की। ये मूवी इमोशंस को, पर्सनैलिटी को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करती है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट करके ये ज़रूर बताओ कि अगला एक्सप्लेनेशन किस मूवी या किस बुक का चाहिए। तो मिलते हैं यार अगली वीडियो में, तब तक see ya, have a good day, bye.